इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि किसी भी बाइनरी नंबर को डेसिमल में या फिर डेसिमल को binary number system में कैसे हम जस्ट फ्यू सेकेंड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए बस एक ही कंडीशन है और वो ये है कि आपकी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। तो हमारा जो जनरल तरीका वो हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, जैसे 35 है तो इसको हमें अगर बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करते हैं कि इसको 2 से डिवाइड करते हैं, ओके, और ये इसका जो रिमाइंडर 1 आ जाएगा। फिर 2 से डिवाइड करेंगे, 2 into 8 16, reminder 1 आएगा, 2 इंटू 4 0 आएगा रिमाइंडर, 2 इंटू 2 यानी कि 4 तो 0 आ जाएगा रिमाइंडर, एंड 2 इंटू 1 2, और यहाँ पे रिमाइंडर क्या आएगा, 0 आएगा। और अब जो रिमाइंडर आया हम उसको रिवर्स ऑर्डर में लिख लेते हैं, 1 0 0 0 एंड 1 1। और अगर बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करना होगा 1 0 0 1 1, तो क्या करते हैं, 0 1 2 3 4 5। और हम क्या करते हैं कि जो डिजिट है मल्टीप्लाइड बाई जो बेस है उसका पावर हम लिखते जाते हैं। Then again 0 into 2 to the power 4 plus 0 into 2 to the power 3 plus 0 into 2 to the power 2 plus यहाँ पे 1 है, 1 into 2 to the power 1 plus 1 into 2 to the power 0। तो ये कितना हो जाएगा, ये 32 प्लस ये 0 में मल्टीप्लाई होगा, कुछ भी 0 हो जाएगा, ये भी 0, ये भी 0, यहाँ पे हो जाएगा 2 इंटू 1 2, एंड यहाँ पे क्या होगा 1 into 2 to the power 0, तो ये कितना हो जाएगा 1 इंटू 1 1, तो ये आ जाएगा 35। तो इस तरीके से हम बाइनरी से डेसिमल कन्वर्ट कर लेते हैं। पहले ये तरीका आपको आना चाहिए, तभी तो हम इसका जो शॉर्टकट तरीका ढूंढ सकते हैं। तो एक मैं नंबर लेता हूँ जैसे कुछ भी, जैसे यहाँ पे हो गया 524। तो ये 524 बना कैसे है, ये कैसे बना है कि 5 into 100 plus 2 into 10 plus 4 into 1, ये ऐसे बना है। और यहाँ के जो 4 है इसका जो वैल्यू है वो यूनिट है, इसका जो 2 है इसकी जो वैल्यू है टेंथ है, जो 5 है इसका जो वैल्यू है 100 है। यानी कि अगर देखा जाए तो इसके जो फर्स्ट वाले की जो वैल्यू है 1 है, then उसके नेक्स्ट वाले की जो पोजीशन है वो टेंथ है, then second वाले की 100 है। यानी कि यहाँ पे जो भी हम नंबर देंगे ये मल्टीप्लाई हो रहा है उसके वाले से, यानी कि अगर यहाँ पे 4 होगा तो यानी कि ये कितना है 10 है, 100 है, यानी कि ये 1000 हो जाएगा इसकी वैल्यू, यानी कि जितना भी वैल्यू है 4524 हो जाएगा। नेक्स्ट रहेगा तो 10,000 हो जाएगा। इसको जब आप देखोगे तो पता चलेगा 1 है, then 10, then 100, यानी कि क्या हो रहा है कि पहले वाले से 10 से मल्टीप्लाई हो रहा है, आगे वाला जितना नंबर आ रहा है वो क्या हो रहा है 10 से मल्टीप्लाई हो रहा है। वो ऐसा इसलिए हो रहा है ना कि ये जो Number system है ना, decimal number system हम यूज़ कर रहे हैं, इसीलिए इसका जो डिजिट है नेक्स्ट वाले में क्या हो रहा है कि 10 से मल्टीप्लाई हो रहा है और उसकी वैल्यू उसी हिसाब से बढ़ रही है। अब देखते हैं यहाँ पे बाइनरी, यानी कि 1 0 0 0 1, तो ये क्या होता है, ये बाइनरी होता है। तो सेम वे में यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट वैल्यू जो है यूनिट होगी 1, लेकिन नेक्स्ट वाले की जो वैल्यू होगी वो कितने से इंक्रीज होगी, जस्ट इसके डबल। वो इसलिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि 10 गुना हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे बस डबल होगा। वो इसलिए क्योंकि ये डेसिमल नंबर सिस्टम है, ये binary number system है, तो यहाँ पे ये 2 हो जाएगा। Then next वाले की जो वैल्यू 4 हो जाएगी, ये 8 हो जाएगी और ये 16। तो यानी कि अगर आप देखोगे तो इसकी जो वैल्यू होगी ना 1 into 16 plus 1 into 1 कितना हो जाएगा 17, यानी कि 0 इंटू 8 ये तो नहीं होगा। यहाँ पे क्या हो रहा है 4 into 1000 plus 5 into 100 plus 2 into 10। अगर यहाँ पे 0 होता तो 0 इंटू 100 वहाँ पे उसकी वैल्यू 0 हो जाती, तो कुछ भी ऐड नहीं होता। सेम वे में यहाँ पे क्या होगा कि जहाँ जहाँ 0 है वो हम ऐड नहीं करेंगे, 1 इंटू 16 है, 1 इंटू 1 तो ये 17 हो जाए। तो यानी कि अब ये पैटर्न पता चल गया कि हमारा ये जो नेक्स्ट वाला जो डिजिट है कैसे बढ़ता जाएगा, डबल से होता जाएगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि एक सीक्वेंस ऑफ नंबर जो जस्ट उसका डबल होता जाएगा मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ताकि अभी आगे वाले सॉल्यूशन में हमें हेल्प मिलेगी। 1 2 4 8 16 32 64 128 256 512 1024 2408 and then 4092, no 96, then okay इतना ही तक मुझे याद है, 8192 होना चाहिए नेक्स्ट। तो अब मैं बता रहा हूँ जो सिंपल सा जो शॉर्टकट तरीका है कि किसी भी हम डेसिमल नंबर को कैसे हम बाइनरी में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी देखो आपको क्या है कि 35 है, इसको हमें क्या करना है, बाइनरी में कन्वर्ट करना है। इस नंबर को एक बार और देखो आप, तो इसमें क्या है कि जहाँ जहाँ 1 है बस हम उसी के वैल्यू ऐड कर रहे हैं और जिसकी वैल्यू हमें ऐड नहीं करनी है वहाँ पे हम क्या कर दे रहे हैं, 0 कर दे रहे हैं। तो अब क्या करना है, ये 35 को हमें कन्वर्ट करना है किसमें, बाइनरी में। तो इसका जो नियरेस्ट वैल्यू है ना वो हमें फाइंड करना है। यानी कि यहाँ पे देखो वैल्यू क्या हो रहा है हमारा, इधर हम जब जा रहे हैं तो इसकी वैल्यू जस्ट हाफ होती जा रही है। तो 35 का जो नियरेस्ट है वो कितना है, 32। यहाँ पे मैंने 32 लिख लिया। उसके बाद हमें क्या करना है कि टॉप के तरफ जाना है, यानी कि नीचे की तरफ, यानी कि हमने यहाँ इस डिजिट पे है तो हमें 1 की तरफ जाना है। तो अब ये देखो 32 हमने ऐड कर दिया, ओके। अब क्या है कि 16 हमें ऐड करना है 35 के लिए, तो ऐड नहीं करना है, तो यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है कि 8 ऐड करना है। अगर 32 में हम 8 ऐड करेंगे तो 40 हो जाएगा, तो उसको भी हम ऐड नहीं करेंगे। Then क्या है, 4 ऐड करना है, 32 प्लस 4 कितना 36 हो जाएगा, तो वो भी हम ऐड नहीं करेंगे। Then 2 को ऐड करेंगे, 32 प्लस 2 हाँ ऐड करेंगे, तो यानी कि ऐड कर रहे हैं तो 1। Then 1 को ऐड करना है, 1 को भी ऐड करना है, तो कितना हो जाएगा 35। तो ये देखो आप हमारा जो नंबर है बाइनरी में आ गया। तो अभी मैंने ये सिंपल बस आराम से समझा के बता रहा हूँ, नहीं तो अदरवाइज ये बस कुछ सेकेंडों का काम है।
ओके, अब एक ये नंबर लेता हूँ जैसे 80 है। अब आपको इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो कैसे कर लेंगे, 64 then 32 add नहीं करना है, 16 ऐड करना है, तो यानी कि कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 80 हो जाएगा। 16 ऐड करने के बाद हमारा नंबर 80 आ गया। तो अब क्या करेंगे, 16 के बाद हमारा कितना 4 डिजिट बन रहा है, वो किसी को भी ऐड नहीं करना है, तो 0 0 0 0, तो ये कन्वर्ट हो गया बाइनरी में। जैसे सिंपल और एग्जाम्पल लेता हूँ जैसे 96, तो जैसे इसका जो नियरेस्ट वैल्यू है वो क्या है 64, 64 ऐड कर लिया, 32 ऐड करना है वो भी ऐड कर लेंगे। ओके, तो 64 प्लस 32 4 2 6, ये ऑलरेडी 96 आ गया। ओके, अब इसके बाद क्या है कि 16 8 यानी कि 5 डिजिट हमें ऐड नहीं करनी है, लेकिन वो सारा हमें लिखना पड़ेगा 0 0 0 0 0, तो ये अपना 96 हो गया। ओके, और दूसरा ले लेते हैं जैसे 40, ये क्या हो जाएगा 32 then 16 8, 8 add कर दिया मैंने, 40 आ गया नंबर। उसके बाद 4 2 1, तो ये अपना 40 हो गया। Then 97 लेते हैं, तो 97 क्या हो जाएगा 64 नियरेस्ट हो जाएगा, 64 प्लस 32 अगर ऐड करेंगे तो 96 हो जाएगा, तो ये 96 हो गया। हमें 97 मंगाना है तो ये 96 हो गया। और क्या ऐड किया था 64 प्लस 32, तो ये 16 ऐड नहीं किया, 8 ऐड नहीं किया, 4 ऐड नहीं किया, 2 ऐड नहीं किया और 1 ऐड कर दिया, यानी कि ये 97 हो गया। एक और नंबर लेता हूँ जैसे 289, तो इसका जो नियरेस्ट वैल्यू है क्या है 256, तो वो ऐड करेंगे यस। 128 ऐड करना है नहीं करना है, तो यानी कि 0। उसके बाद क्या है 64 ऐड करना है नहीं, ये भी ऐड नहीं करना है। Then 32 ये ऐड करना है, यानी कि 256 में 32 अगर ऐड करते हैं तो 6 2 8 5 2 5 3 8 288, यस ऐड करेंगे, यानी कि 32 हमने ऐड कर दिया। उसके बाद क्या है 16 ऐड करना है नहीं करना है, 8 ऐड करना है नहीं करना है, 4 ऐड करना है नहीं करना है, 2 ऐड करना है नहीं करना है, ये 288 है, यानी कि 1 ऐड कर दिया, तो ये हमारा क्या हो गया 289 हो गया। एक और नंबर लेता हूँ जैसे 597। ओके, तो 597 करना है तो इसका जो नियरेस्ट वैल्यू हमारे पास क्या है 512, तो 512। उसके बाद 256 128 हमें वो ऐड नहीं करेंगे क्योंकि नंबर ज़्यादा हो जाएगा, तो ये कर लिया हमने। 64 ऐड करना है यस करेंगे, क्योंकि 64 ऐड करने के बाद हमारा ये नंबर कितना है 512, अगर 64 ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा 6, ये 7, 576 हो जाएगा। Then उसके बाद क्या है 32, 32 इसमें ऐड करना है क्या, तो अगर 32 ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा 8 एंड then ये ओवर हो जाएगा, तो यानी कि 32 हमने ऐड नहीं करना है। उसके बाद 16, इसमें 16 ऐड करेंगे, अगर 16 ऐड करते हैं तो कितना हो गया 6 6 12 1 1 2 and 7 9 and then 592, यानी कि ऐड करेंगे, यानी कि 16 ऐड कर दिया। उसके बाद 8 अगर ऐड करते हैं तो ये कितना 600 हो जाएगा, तो 8 ऐड नहीं करेंगे। उसके बाद 4 अगर ऐड करते हैं 592 में तो 596 हो जाएगा, तो इसलिए ऐड कर दिया हमने। और 2 ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा यानी कि 4 ऐड कर दिया तो 596, 2 ऐड करेंगे तो 598 हो जाएगा, तो 2 भी ऐड नहीं करेंगे। और 596 हमें 597 चाहिए तो वो 1 ऐड कर दिया, यानी कि हमने ये कर दिया। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि किसी भी डेसिमल नंबर सिस्टम को हम कितनी आसानी से बिना डिवाइड किए हुए कन्वर्ट कर दे रहे हैं। और अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है तो इतना भी नहीं करना पड़ेगा, वो आप फास्ट कर सकते हो। टोटली डिपेंड करता है कि आपकी कैलकुलेशन कैसी है। मैंने बस तरीका बता दिया जिसके थ्रू आप कोई भी नंबर बस सेकेंडों में आप कन्वर्ट कर सकते हो। ये तो थोड़ा लॉन्ग नंबर था इसलिए टाइम लग रहा है, जैसे अगर 80 हो गया, 90 हो गया, 100 हो गया, ये सब तो आप जस्ट फ्यू सेकेंड्स में हो जाएगा। उसी तरीके से सपोज करो कि कोई बाइनरी नंबर दिया गया 101011, अब इसको कन्वर्ट करना है डेसिमल, तो इसकी जो वैल्यू होती है ऐसे बढ़ती जाती है इस वे में 1 2, इसका जस्ट डबल होता जाएगा। तो अब जहाँ जहाँ 1 रहेगा उसका करस्पॉन्डिंग वैल्यू ऐड कर देंगे, जहाँ पे 0 रहेगा उसको ऐड नहीं करेंगे। अब ये देखो ये क्या है 1 2 3 हो जाएगा, एंड then 4 add नहीं करना है, 8 ऐड करना है, तो 8 + 3 11 हो गया। एंड then ये क्या है 16, 16 ऐड नहीं करना है, 32 हमें ऐड करना है, एंड then 64 add नहीं करना है, 128 ऐड करना है। तो ये अपना ऐसे हो गया, तो इसको हम ऐड कर लेंगे, यानी कि 8 2 10 11 1 then 3 3 6 and then 7 and then 1, 177 हो गया। एक दूसरा नंबर लेता हूँ 1 0 0 0 1 1 0 1, तो ये क्या हो जाएगा 1 then 2 4 8 8 4 12 and in and 13 के बाद ये क्या हो जाएगा 16 32 64 128, तो 128 प्लस 13 कितना हो जाएगा 141, तो ये डायरेक्ट 141 हो गया। एक और नंबर लेता हूँ 1 0 0 1 0 1, अब इसको कन्वर्ट करना है आपको डेसिमल में, तो ये क्या हो जाएगा 1 2 4, तो ये कितना हो गया 5 हो गया, 8 16 32, तो 5 32 प्लस 5 37, ये कन्वर्ट हो गया। दूसरा एक नंबर लेता हूँ जैसे 1 0 0 0 1 0 0 1 0, ओके। अब इसको कन्वर्ट करना है आपको डेसिमल में, तो ये 1 2 2 हो जाएगा, 4 8 16, तो 16 प्लस 2 कितना हो जाएगा 18, then 32 64 128 256, यानी 256 प्लस 18, तो 256 प्लस 18 कितना हो जाएगा 274, यानी कि 274। तो ईजिली कन्वर्ट कर सकते हो आप। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि किसी भी बाइनरी नंबर को हम डेसिमल में कैसे जस्ट फ्यू सेकेंड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर किसी भी डेसिमल नंबर को बाइनरी में कैसे जस्ट कुछ सेकेंडों में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये शॉर्टकट तरीका है जिससे आप बिना डिवाइड किए हुए किसी भी नंबर को बहुत ईजिली कन्वर्ट कर सकते हो।